नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ छुहारे खाने के फ़ायदों के बारे में। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। क्या आप जानते हैं छुहारा और खजूर एक ही पेड़ से उत्पन्न होते हैं। दोनों की तासीर गर्म होती है और दोनों शरीर को मजबूत बनाने में विशेष भूमिका निभाते हैं। गर्म तासीर होने के कारण ही सर्दियों में तो इसकी उपयोगिता बढ़ ही जाती है। अब फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ कि छुहारे खाने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। पहला फ़ायदा है पीरियड्स, यानी कि मासिक धर्म। सर्दी के दिनों में कई महिलाओं को मासिक धर्म से जुड़ी समस्या भी होती है। इसके लिए छुहारे फ़ायदेमंद है। छुहारे खाने से मासिक धर्म खुलकर आता है और कमर दर्द में भी लाभ होता है। इसके अलावा छुहारे खाने से पेशाब का रोग दूर होता है। बुढ़ापे में पेशाब बार-बार आता हो तो दिन में दो छुहारे खाने से लाभ होगा। छुहारे वाला दूध भी लाभकारी है। यदि बच्चा बिस्तर पर पेशाब करता है तो उसे भी रात को छुहारे वाला दूध पिलाएं। यह शक्ति पहुंचाने में भी काफ़ी मदद करता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, कम रक्तचाप वाले रोगी तीन से चार खजूर गर्म पानी में धोकर गुठली निकाल दे। इसे गाय के दूध के साथ उबाल ले। उबले हुए दूध को सुबह शाम पिए। कुछ ही दिनों में कम रक्तचाप से छुटकारा मिल जाएगा। इसके अलावा बात करते हैं अगले फायदे की, जो कि है दांतों के लिए। छुहारे खाकर गर्म दूध पीने से कैल्शियम की कमी से होने वाले रोग जैसे दांतों की कमजोरी, हड्डियों का गलना इत्यादि रोग दूर हो जाते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, बात करते हैं अगले फायदे की, जो कि है कब्ज़। सुबह शाम तीन छुहारे खाकर बाद में गर्म पानी पीने से कब्ज दूर होती है। खजूर का अचार भोजन के साथ खाया जाए तो अजीर्ण रोग नहीं होता, साथ ही मुंह का स्वाद भी ठीक रहता है। खजूर का अचार बनाने की विधि थोड़ी कठिन है, इसलिए आप बना बनाया ही अचार ले लेना चाहिए। इसके अलावा फ्रेंड्स, यह मधुमेह रोग से भी आपको बचाता है। मधुमेह रोगी जिनके लिए मिठाई, चीनी इत्यादि वर्जित है, सीमित मात्रा में खजूर का हलवा इस्तेमाल कर सकते हैं। खजूर में वह अवगुण नहीं है जो गन्ने वाली चीनी में पाया जाता है। इसके अलावा पुराने घाव, पुराने घाव के लिए खजूर की गुठली को जलाकर भस्म बना ले। घाव पर इसे भस्म को लगाने से घाव भर जाते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, बात करते हैं अगले फ़ायदे की, जो कि है आँखों के लिए।
खजूर की गुठली का सुरमा आँखों में डालने से आँखों का रोग दूर हो जाता है। इसके अलावा खांसी, छुहारे को घी में भूनकर दिन में दो तीन बार सेवन करने से खांसी, छींक, जुकाम और बलगम से राहत मिलती है। इसके अलावा जुएँ, खजूर की गुठलियों को पानी में घिसकर सिर पर लगाने से सिर की जुएँ मर जाती है। तो देखा दोस्तों आपने, ये थे खजूर खाने के फ़ायदे। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you friends, मिलते हैं अब अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।